राधे राधे एवरीवन, आप सभी को बसंत पंचमी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी को वसंत पंचमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन ज्ञान बुद्धि की देवी माँ सरस्वती का पूजन किया जाता है। कहा जाता है कि इस दिन अगर हम प्रेम पूर्वक माँ सरस्वती का पूजन करते हैं तो ज्ञान, बुद्धि और विवेक की प्राप्ति होती है। और बच्चों को भी आप पूजन में जरूर शामिल करें ताकि बच्चों को भी माँ का आशीर्वाद प्राप्त हो सके और वो अपने जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाए। हमने पूजा कैसे करनी है इसकी सरल विधि मैंने शेयर की है, तो चलिए मैं आपको पूजा विधि बता देती हूँ कि हम कैसे करें। तो फ्रेंड्स, जब हमें माँ बसंत पंचमी की पूजा करनी है तो सबसे पहले जिस जगह पर हमें पूजा करनी है वहाँ सुबह सुबह स्नान करने के बाद उस जगह पर हमें चौकी लगानी है। वहाँ पर हमें स्वास्तिक बना लेना है, हल्दी से स्वास्तिक बनाना है। उसके ऊपर थोड़े से चावल रखने के बाद हमें एक, एक पाटा रखना है, या जो आप पाटा ले सकते हो या चौकी लगा सकते हो। तो मैंने एक चौकी लगा ली है और उसके ऊपर पीले रंग का वस्त्र मैंने आसन के रूप में बिछा दिया है। अब माँ सरस्वती को कोई की कोई भी फ़ोटो या मूर्ति जो आपके पास है, थोड़े से चावल रखकर उसको वहाँ पर विराजमान कर देना है। और उसके पास विराजमान करने के बाद थोड़े से चावल हमने आसन के रूप में और रखने हैं। और उसके बाद हमने गणेश जी के लिए भी थोड़े से आसन का चावल का आसन देना है। उसके बाद हमने जहाँ पर माँ के लेफ्ट हैंड की तरफ आसन रखा था वहाँ पर हमें बुक्स रखनी है। और उसके बाद हमें गणपति जी को भी विराजमान करना है, क्योंकि गणपति जी के बिना कोई भी पूजा अधूरी है, इसलिए गणपति जी को विराजमान करना होता है। अब हम स्नान कराएंगे तो सबसे पहले हम जल के छींटे से हम गणेश जी को, माँ सरस्वती को स्नान कराएंगे, क्योंकि हमने चौकी लगा दी है तो अब हम स्नान कराएंगे। आप फ्रेंड्स अगर आप चाहो तो पंचामृत से भी स्नान करा सकते हो गणेश जी का और माँ सरस्वती का, और आप चाहो तो छींटे के रूप में भी स्नान करा सकते हो। तो मैंने छींटे के रूप में पहले जल से स्नान कराया, फिर मैंने पंचामृत से स्नान कराया, फिर फिर मैंने जल से स्नान कराया। इस तरीके से मैंने स्नान करा दिया। अब हम कलश की स्थापना करेंगे। तो अब हमने शुद्धिकरण कर चुके हैं, तो कलश की स्थापना करने के लिए मैंने थोड़े से चावल माता के सीधे हाथ की तरफ, राइट हैंड की तरफ रख लगाई है छोटी सी ढेरी। आप चाहो तो यहाँ पर कमल भी बना सकते हो, अष्टकमल दल बना सकते हो। तो इसके लिए मैंने तांबे का कलश लिया है, आप चाहो तांबे या पीतल का कलश ले सकते हैं कलश स्थापना के लिए। और उसमें मैंने उसके कंठ तक शुद्ध जल को भर दिया है। तो इसमें जब हम जल भरते हैं तो थोड़ा सा हम इसमें गंगा जल भी मिला लेते हैं। तो गंगा जल हम मिलाने के बाद अब हम उसमें थोड़ी सी हल्दी की गांठ, अगर हल्दी की गांठ नहीं है तो मैं जो पिसी हुई हल्दी है वो डाल देंगे। एक लौंग, एक इलायची, एक सुपारी और हम एक का सिक्का, ये सब पांच चीज़ें हम इसमें डालकर हमने इसको पंच अपने कलश को कर दिया है तैयार। अब हम पंच पल्लव लेंगे। पंच पल्लव कोई अशोक के पत्ते भी ले सकते हैं या आप आम के पत्ते भी ले सकते हैं और उस पर आप तिलक करके पहले चंदन से तिलक करें, फिर आप रोली से तिलक कर कर आप उसको लोटे में, कलश में सजा दीजिए। अब फ्रेंड्स ये सजने के बाद अब हमने क्या करना है, अब हमें एक कटोरी में या किसी भी पात्र में चावल लेकर उसके ऊपर मुख पर रख देना है। और अब हमें नारियल लेना है, नारियल पानी वाला होना चाहिए। नारियल पर आप सबसे पहले तो हम नारियल पर तिलक करेंगे। आप चाहो तो तिलक कर सकते हो, आप चाहो तो स्वास्तिक बना सकते हो, जैसे भी आपको ठीक लगता है आप नारियल पर स्वास्तिक बना दिया है मैंने। देखिए मैं नारियल पर स्वास्तिक बनाकर फिर मैं इसको कोई पीली चुन्नी है या आप कलावा बांधकर आप इसको सीधे जो आप जिस साइड आप बैठे हो उसकी तरफ मुख करके ही आप नारियल की स्थापना करेंगे, कलश की स्थापना करेंगे। तो ये देखिए सीधे मुख मैंने अपनी तरफ मुख करते हुए नारियल को ऐसे सीधा रखा है। अब हमारी चौकी तैयार हो गई है, हमारे कलश की स्थापना भी हो गई है और अब हमने हमारे जो है ये सब हमारा चौकी स्तर लगा दिए। अब अब हम पूजा प्रारंभ करेंगे। तो सबसे पहले हम दीपक जलाएंगे। दीपक जलाने के लिए आप कोई भी प्लेट ले सकते हैं या सीधा चौकी पर भी आप दीपक जला सकते हैं। तो मैंने एक छोटी सी प्लेट लिया, उस पर मैंने स्वास्तिक बनाकर अब उस पर मैंने घी का दीपक रख दिया है। अब हम जोत जलाएंगे। जोत जलाने के बाद फ्रेंड्स जब हमारी जोत जल जाएगी तब हम सबसे पहले हम कलावा पहनाएंगे गणेश जी को। कलावा वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित करेंगे, माँ सरस्वती को भी कलावा समर्पित करेंगे। और उसके बाद क्योंकि हमने कलश की स्थापना कर दिया और उसमें हमने कलश को भी कलावा पहले से ही बांध दिया था, तो इसलिए अब हम तिलक करेंगे। पहले गणेश जी को तिलक करेंगे, फिर माँ सरस्वती को तिलक करेंगे और फिर जो हमारी हम कलश है उस पर भी हम तिलक करेंगे। आप चाहो तो इस पर स्वास्तिक बना सकते हैं। मैंने स्वास्तिक बनाया है, कलश पर स्वास्तिक बना दिया है। तो स्वास्तिक बनाने के बाद फिर हम जो भी हमारे पास जो भी हमारे पास रोली से तिलक कर दिया, फिर हमने गणेश जी को हमने जनेऊ पहना दिया है। अब हम वस्त्र पहना दिया है गणेश गणेश जी को। अब माता सरस्वती को भी हम आपके पास जो चुन्नी है या कोई साड़ी है या कोई आपका दुपट्टा है या कोई चुनरी है, वो आप माता को रानी को उड़ा दीजिए, लेकिन कोशिश करें कि ये पीला ही हो। तो मैंने पीले रंग का वस्त्र माता को समर्पित उड़ा दिए चुन्नी। अब हम फूल समर्पित करेंगे। पीले फूल माता को अति प्रिय है। अगर सरसों के फूल मिल जाए तो और भी उत्तम है, नहीं तो आप कोई भी पीले फूलों से गणेश जी को समर्पित कीजिए, माँ सरस्वती को और कलश को समर्पित करने के बाद बुक्स को समर्पित कीजिए, फिर आप दीपक को भी फूल समर्पित कीजिए। सभी को अच्छे से फूल समर्पित कर दिया है। तो उसके बाद अब हमें दीपक उसको जो हमारा बुक्स है उस पर भी हम तिलक करेंगे, लेकिन तिलक हम सूखा ही करेंगे, उसमें चंदन से और रोली से सूखा तिलक कर देंगे किताबों पर, कुमकुम से। जो हमने पेन लिया है, जो पेन पेंसिलें हमारे पास है, उसको भी हम तिलक कर देंगे। फ्रेंड्स, तिलक करने के बाद अब हम श्रृंगार की सामग्री माता रानी को चढ़ाएंगे। जो भी एक, दो, चार, पाँच, सात, जो भी आप चढ़ाना चाहो माता रानी को श्रृंगार की सामग्री आप चढ़ा दीजिए। और श्रृंगार की सामग्री आप अपनी श्रद्धा के अनुसार कुछ भी कम ज़्यादा चढ़ा सकते हैं। अब भोग में आप माता रानी को भोग समर्पित कीजिए। अभी जैसे मैंने ये पीले बसंती पीले चावल बनाए हैं, क्योंकि जो कि बसंत पंचमी है तो उसमें पीले चावल ही बनते हैं, तो पीले चावल का भोग माता रानी को ज़रूर ज़रूर लगाएं, क्योंकि माता रानी को पीले रंग की चीज़ें अति प्रिय है। आप चाहो तो कोई मिठाई का भी भोग लगा सकते हो। ऋतुफल ज़रूर समर्पित करें, जो भी आपके पास है वो ऋतुफल ज़रूर समर्पित करें। और आप कोई मिठाई माता रानी को समर्पित कर सकते हैं तो वो भी करें। अब घंटी ज़रूर बजाएं, हमारी पूजा में घंटी ज़रूर बजाएं, क्योंकि माता रानी वीणा बजाती है और तो हमारे घंटी कोई भी वाद्य यंत्र जो आपके पास है वो आप उसको पूजा में रखें, उसको उसको पूजा करें। अब जैसे मैंने घंटी रखी है, उसको मैंने बजाया, उसको रखा, उसकी पूजा की है, मैंने कुमकुम लगा दिया है और फूल चढ़ा दिया। अब मैंने दक्षिणा रखी है। दक्षिणा अगर हमारी पूजा में कोई कमी रह जाती है तो दक्षिणा उस कमी को पूरा करती है। अब अगर आपके पास मिठाई है तो मिठाई रखें, नहीं तो आप पतासे से भी भोग लगा सकते हैं। लौंग इलायची सुपारी से माता रानी का भोग लगाइए और धूप दीप दिखा दीजिए। धूप दीप दिखाने के बाद फ्रेंड्स हमारी जो पूजा है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। अब हमें कथा करनी है। अगर आप कोई पाठ करना चाहते हैं तो पाठ करें, कथा सुनना चाहते हैं तो इस समय आप कथा सुन सकते हैं। कथा सुनने के लिए आप अपने सीधे हाथ में पीले रंग का फूल या चावल लेकर आप माता की कथा सुनें। कथा सुनने के बाद जैसे हमारी जो कथा है वो पूरी हो जाती है, उसके बाद जो फूल है वो माता के चरणों में अर्पित कर दीजिए। और अब हम कपूर से आरती करेंगे। कपूर से आरती जब आप करते हैं तो आप ये दिए से भी आरती कर सकते हैं, कपूर से भी कर सकते हैं। पहले गणेश जी की आरती कीजिए, फिर माँ सरस्वती की आरती कीजिए। बड़े प्रेम से, बड़े भाव के साथ आप ये आरती करें। और माता रानी की आरती करने के बाद आप माँ से पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करें और ज्ञान बुद्धि विवेक के लिए प्रार्थना करेंगे। इस तरह से हमारा पूजन पूर्ण हो जाएगा। पूजा के बाद जो थोड़ा सा जल हाथ में लेकर अपने चौकी पर दो बार से वार देना है और जो ये जल का कलश है इसको हमें सूर्य को अर्घ दे देना है। जो भोग प्रसाद हमने माता रानी को चढ़ाया है, जो हमने चावल, मीठे चावल बनाए हैं, जो ये ऋतुफल हैं, जो पतासे, ये सब हम अपने परिवार के सदस्यों में बांट देंगे। जो दक्षिणा है वो कन्या को दे देंगे। श्रृंगार का सामान आप खुद भी रख सकते हो, आप पास, अपने आसपास बांट भी सकते हो। तो इस तरह से हमारी ये पूजा संपन्न हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये पूजा विधि पसंद आई है और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हम लेडीज़ अपने घर में पूजा पाठ कैसे करते हैं, इसके लिए मेरी वीडियो को देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।